36 गड़ में तीन चरणों में लोकसभा का चुनाव संपन होने के बाद प्रदेश की मंत्री इन दिनों पड़ोसी राज्य ओडिसा में चुनाव प्रचार की कमान संभाले वे हैं इसी कड़ी में ओडिसा राज्य में बढ़गर के आतावीरा में भाजपा प्रत्याशी के पक्ष में चुनाव प्रचार करने पहुंचे प्रदेश के उक मुखी मंत्री एवं गुरी मंत्री विज़शर्मा ने कहा कि ओडिसा में परिवर्तन की रहे हैं प्रदेश की नवीन पटनायक सरकार ने लोगों के साथ खिलवार किया है नवीन बाबु 25 साल से शासन कर रहे हैं गरीब व्यक्तियों को जो 5 किलो चामल दिया जा रहा है वह तो केंदर सरकार का है राजी सरकार का क्या है यहां 213 रुपए में धान की खरीदी होती है यह तो समर्थन मुल है और यह राशी केंदर सरकार देती है राजी सरकार क्या देती है उन्होंने ये भी कहा कि मैं जानना चाहूँगा कि 25 साल की सरकार के बाद भी नवीन बाबु ने क्या क्या है इतना संपन राजी होने के बाद भी राजी सरकार कर क्या रही है इतना संपन रही है प्रदेश है, इतने माइन माइन्स है यहाँ पर, इतने इतना बड़ा आपका सीशोर है, पोस्टल रीजन है, इतना बड़ा वनचेत्र है, इतना अच्छा ब्यापार है, कुल मिलाकर सरकार करती क्या है? रोटी, कपड़ा और मकान, इसके साथ-साथ स्वाब इमान, यह भी बहुत आवश्य है, भगवान राम टेंट पर जब तक थे, तो मैं जब भी उनकी कथा सुनता था, तो मैं यही सोचता था कि उनके पराकरम की कथा सुन रहे हैं, हम उनके भगत हैं, भगवान टेंट में है मंदिर उनका टूटा हुआ है, मंदिर बनना चाहिए, जब से मंदिर बना है, मेरा चाती 56 इंच का हुआ है, देश का स्वाभिमान बढ़ा है